आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello गाईज, हमें जो Question दिया गया है जिसमें कहा गया है कि हमें Integrate करना है अंडरूट X प्लस 3DX को तो आईए हम इस Question का Solution देखते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगें इसको Note कर लेते हैं इस Question को ही हमें क्या दिया है Integration अंडरूट X प्लस 3DX अब मैं क्या करूँगा X प्लस 3 को पूरे को T माल लूँगा जिससे यह क्या बन जाएगा टी सम्थिंग टी के फॉर्मेट में टी टाइमस सम्थिंग तो X प्लस 3 is equals to T माना तो DX मेरा यहां से differentiate करने के बाद DX क्या आजाएगा DT आजाएगा अब मैं इसमें बापे substitute कर दूँगा तो यह क्या बचा यहां से under root T और DX क्या है मेरा DT तो मेरा यहां से मैं इसको क्या लेख सकता हूं फिर से T की power root T है तो T की power यह क्या है 1 by 2 और यह DT अब मैं जानता हूं T की power N का integration क्या होता है T की power N प्लस 1 अपन N प्लस 1 यह होता है यह हमने integration की basic rules में पढ़ा है integration of xc power n के format का जो से मिले लिए इसका क्या हो जाएगा integration e की power 1 by 2 plus 1 upon 1 by 2 plus 1 plus c जो है मेरा integration constant हो गया तो यहां से मेरा क्या आ रहा है t की power 3 by 2 upon 3 by 2 plus c तो यह मेरा क्या answer हो जाएगा 2 by 3 times t की power 3 by 2 plus c अब उपर मैंने question में t क्या मालना था x plus 3 तो मुझे वापिस t की value यहाँ पर substitute करने पड़ेगी तो यह क्या हो जाएगा 2 by 3 times t क्या था x plus 3 x plus 3 की power 3 by 2 plus c तो मेरा final answer हो गया 2 by 3 times x plus 3 की power 3 by 2 plus 3 तो में से question में क्या पूचा गया था x plus 3 dx integration तो यह मेरा answer आ रहा है 2 by 3 times x plus 3 की power 3 by 2 plus c तो मेरा हो गया answer thank you guys for watching the video hope you like the solution Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर